तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और मजेदार एपिसोड में। आज हमारे साथ है for the second time Mansi ji straight from Korea. ये south korea में पढ़ाई कर रही हैं और ये जब भी इंडिया आती है तो हम हम टच में हो जाते हैं कि कुछ नया कंटेंट ये हमारे लिए लेकर आई हैं, क्योंकि आप लोगों को नई नई कंट्रीज़ के बारे में जानना बहुत पसंद है। तो south korea से रिलेटेड बहुत सारी बातें बाहर आ रही थी इंटरनेट पे कि इंडियंस के खिलाफ रेसिज्म हो रहा है, और एक वीडियो भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रही थी इंटरनेट पे कि Indians and Muslims not allowed, ऐसे बैनर्स क्लब्स के बाहर, रेस्टोरेंट्स के बाहर लगाए जा रहे थे south korea में। और ये कहा जा रहा था कि आप लोग साउथ कोरियन आर्टिस्ट बीटीएस को बहुत सपोर्ट कर रहे हो, लेकिन वो इंडियंस के साथ ऐसा कर रहे हैं। तो ग्राउंड रियलिटी क्या है ये जानने के लिए हम लोग ने मानसी को इनवाइट करा। Thank you Mansi.
Welcome है जी, आप इतना खर्चा करके यहाँ आए हमारे लिए,
Thank you thank you thank you.
हमारे लिए नहीं आई, अपने फैमिली से मिलने आई थी, लेकिन हाँ देहरादून से दिल्ली, देहरादून से नोएडा आप हमारे लिए आए।
लेकिन हम ये कंसिडर कर लेते हैं, वो भी बड़ी बात है, वो भी बड़ी बात।
आप मान लो मैं आपसे मिलने आई हूँ, मान लो।
<laughs>
ठीक है, हम लोग तो आपके बारे में जानते हैं, हमने पहला पॉडकास्ट करा हुआ है आपके आपके साथ, बट ये जो ऑडियंस है ये हमारा एक सेकंड चैनल है, Nighttalkbyrealhit. ये ऑडियंस से आप पहली बार मिलने वाले हैं, ये लोग आपसे पहली बार मिलने वाले हैं। थोड़ा बताओ korea में आप क्या करते हो, क्या पढ़ाई कर रहे हो, थोड़ा बेसिक बातें करते हैं, उसके बाद will go to this topic.
या या
तो फिर से बताइए प्लीज़,
हेलो नमस्ते, मेरा नाम मानसी अरोड़ा है, मैं देहरादून उत्तराखंड से हूँ, लेकिन मैं लगभग तीन साल से south korea में रह रही हूँ और मैं अपनी मास्टर्स की डिग्री वहाँ से कर रही हूँ। मुझे एक स्कॉलरशिप मिली थी korea की तरफ से, it is fully funded scholarship. ये इसमें सारा खर्चा, रहना, खाना पीना सब korea की गवर्नमेंट उठाती है, Everything.
इवन your rent.
दोबारा बता दो कितने परसेंटेज आए थे आपके जो स्कॉलरशिप मिल गई,
नहीं, मैंने ना बहुत कुछ किया है, मतलब it should be eighty percent above. उसके साथ साथ आपने एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ सब लगा सकते हो। उसके बाद लाखों बच्चे इसके लिए अप्लाई करते हैं और एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन बच्चों के लिए जिनको लगता है कि हम हमारे पेरेंट्स अफोर्ड नहीं कर सकते।
बाहर की पढ़ाई तो बहुत महंगी है।
और उसके बाद और इतनी सारी चीज़ें आपके लिए खुल जाएंगी ना south korea में एक बार डिग्री लेने के बाद।
तो आपको एक्स्ट्रा क्या क्या दिखाना पड़ा?
मैंने जितने भी मैंने एन जी ओज़ में काम किया था, मेरे स्पोर्ट्स के सर्टिफिकेट या कुछ भी बाहर किया था एक्स्ट्रा।
कौन सा स्पोर्ट्स खेलते थे आप?
बैडमिंटन।
ये गैप क्यों लिया बोलते हो, ऐसे क्यों?
ओह वाह यार,
मुझे लगा लड़के बोलते हैं नहीं बैडमिंटन यार,
नहीं, बैडमिंटन तो बढ़िया चीज है, हम बहुत खेलते हैं।
बढ़िया स्पोर्ट है बैडमिंटन से बढ़िया कोई स्पोर्ट नहीं।
चलो ठीक है बैडमिंटन।
<laughs> बैडमिंटन और लॉन टेनिस ऐसे मतलब अंडररेटेड स्पोर्ट्स है जिसमें बंदे का तेल निकल जाए भागने में। वो कोर्ट छोटा सा लगता है पर भाई बहुत स्टैमिना और बहुत।
हाँ, लेकिन इसमें आपको बहुत सारे सर्टिफिकेट्स लगाने पड़ते हैं, लेकिन अगर आपको एक बार चांस मिल जाता है तो इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी हो नहीं सकती।
चलो आपको मिल गया, मतलब आप में कुछ तो अलग बात है। तो कैसा चल रहा है अभी korea?
मेरे मास्टर्स की डिग्री होने वाली है कंप्लीट, मुझे अभी इस इस अगस्त में मुझे डिग्री मिल जाएगी। उसके बाद मैं वहाँ पे छः से छः महीने या साल भर जॉब करूँगी और मेरे कोई प्लान्स नहीं है korea में रुकने के, मैं वापस इंडिया आऊँगी।
तो ये छः सात महीने साल भर भी वहाँ पे क्यों रुक रहे हो पे?
मैं नहीं नहीं मैं पहले डिग्री करने के बाद, क्योंकि ना हमारे इंडिया में ऐसा है कि हम कहीं पे भी अप्लाई करें, आपको पता है कॉर्पोरेट का कैसा है, उनको थोड़ा चाहिए एक्सपीरियंस। अब अगर मुझे अच्छी सैलरी चाहिए तो मुझे वहाँ पे थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी।
पर इतनी मेहनत करने के बाद आप वापस इंडिया मतलब आपने स्पेसिफिकली मेहनत करी korea जाने के लिए तो आप इतनी मतलब वापस क्यों आना चाहते हो मैं जानना
हम्म, हम्म, हम्म। हर कोई इंडिया छोड़ना चाहता है, ठीक है, लेकिन शायद मुझे लगता है मैं मेरे पेरेंट्स को नहीं छोड़ना चाहती हूँ। मुझे ऐसा लगता है अगर मैं बाहर शिफ्ट हो गई, वो अगर मैं उनको ले भी जाऊँगी ना कहीं पे बाहर, तो वो अब सेटल नहीं हो सकते।
हम्म।
उनकी एक एज हो चुकी है, they are like forty fifty fifty के आसपास है, वो कुछ भी कर ले तो उनका वो सब छूट जाएगा मेरी वजह से। तो मैं चाहती हूँ, वैसे भी हमने उन्होंने हमें अपना सारा जवानी दे दी है, तो मैं चाहती हूँ जो इनका ये टाइम है उनके साथ रह के स्पेंड।
बहुत बड़ी बात है यार वैसे सोचते हो वरना आजकल के बच्चे तो ऐसा सोचता ही नहीं है।
नहीं नहीं, मैं मैं सच में ऐसा बोल नहीं रही हूँ, मैं सच में वापस आ जाऊँगी।
वैसे आप सिंगल चाइल्ड हो?
नहीं, मेरा छोटा भाई है एक।
अच्छा।
तो अच्छा बताओ क्या चल रहा है korea में, क्या न्यूज़ आ रही है यार, ये क्या डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, क्या हो रहा है?
नहीं, मैं बताती हूँ, जो ये जहाँ से भी न्यूज़ आ रही है, सबसे पहली बात, वो लोग कभी korea आए नहीं है, उनकी तरफ से आ रही है। जो भी वीडियो अपलोड हो रही है, आप कोई भी यूट्यूबर उठा लो, वो इंडिया से बैठ के korea के बारे में बोल रहा है, ठीक है। लेकिन जो लोग वहाँ पे रह रहे हैं, ऐसा नहीं है कि रेसिज्म नहीं है, रेसिज्म हर जगह होता है। आप इंडिया में देखो, अगर कोई नॉर्थ ईस्ट का है, उसको हम चाइनीज़, मोमो, चीनी, हमारे देश में कितना ज़्यादा है, नहीं लगता आपको ऐसे?
ये चल रहा है बट ये बिल्कुल गलत है और अब तो पनिशेबल ऑफेंस है यार।
पर अब बहुत कम हो गया है। अब तो कोई करता ही नहीं है।
हम हमारा इंटरेक्शन नहीं है ना, लेकिन जो स्टूडेंट्स आते हैं, जो डीयू में पढ़ने आते हैं या कहीं भी आते हैं, उन
नहीं, आप लोग ऐसे नहीं बोलते हो।
है तो गलत ही है होना भी नहीं चाहिए कहीं।
वो वो हर हर समय फेस करते हैं।
नहीं, ऐसा बहुत ज़्यादा हो चुका है कि हम लोग अपने ही देश में उनको कितना कैसा फील कराते हैं। मेरी क्लास के बच्चे भी बोलते थे, तो हम, मेरे को नहीं लगता korea में है उधर भी, बट इतना ज़्यादा नहीं है जितना इंडिया में है।
बट जैसे इंडिया में कभी ये नहीं है कि this these particular section of people not allowed, entry बंद है क्लब्स में।
बेसिकली हमने शायद पुराने पॉडकास्ट में भी इस बारे में बात की थी कि Indians and Muslims are not allowed, जिसके बारे में मैंने बोला था कि मुझे बहुत बुरा लगा, but I don't know reason क्या है। तो उसका रीज़न ये है, इस ये इसलिए हुआ था क्योंकि इंडियन और पाकिस्तानी लड़कों ने, इंडिया या कुछ पाकिस्तान के लड़कों ने क्लब में लड़कियों को छेड़ा था। उसके बाद क्लब ने वो एक्शन लिया, लेकिन ये इतना ज़्यादा इंटरनेट पे फैल गया कि उन्होंने वो बोर्ड हटा दिया,
ओ
अच्छा।
क्योंकि उनको शायद ऐसा लगा होगा कि हम हमें नहीं करना चाहिए डिस्क्रिमिनेशन। सब ऐसे नहीं होते ना,
तो मतलब जो वीडियोस बन रही है कि इनकी और ज़्यादा एंट्री बैन हो रही है ऐसा नहीं है।
कुछ नहीं है ऐसा। मैं इतनी ज़्यादा पार्टी करती हूँ ना, मैं क्योंकि मंडे टू फ्राइडे इतना हेक्टिक होता है सब कुछ, तो हम हर सैटरडे क्लब होते हैं।
बट बॉयज़ को इश्यूज होता है जो इंडियन बॉयज़ है।
आप इंडियन बॉयज़ कैसे हैं ना, कहीं कहीं पे हमारे साथ, मैं अभी पिछले टाइम पे, कई लोग बोलेंगे जानबूझ के इंडियन लड़कों के लिए ऐसे बोल रही है, लेकिन सच में मैं एक क्लब में गई थी, वहाँ पे इंडियन लड़के थे, उन्होंने हमें दुखी कर दिया,
दुखी कैसे?
पीछे पड़ गए।
पीछे पड़ गए। हमने उनको क्लियरली बोला कि हमें आपसे बात नहीं करनी है, पहले होता है कोई आपको हाय हेलो बोलता है तो आप सोचते हो अपनी कंट्री का है तो चलो ठीक है कोई बात नहीं, बट इंडियन लड़के कई बार
तो आपके साथ और भी बॉयज़ थे या सिर्फ सारी गर्ल्स थी?
नहीं, हम तीनों लड़कियां थी, हम तीन फ्रेंड्स थे और उन्होंने हमसे पूछा कहाँ से हो क्या हो, हमने उतना बताया कि चलो ठीक है इंडियन है, लेकिन उसके बाद आपके बाद के प्लान्स क्या हैं, और आपको समझ में आता है ना कोई आपके साथ कैसे डांस कर रहा है, ज़बरदस्ती कर रहा है, तो इंडियन लड़के फ़ौरन आके थोड़े पागल हो जाते हैं मुझे लगता है।
<laughs> बहुत बड़ा एलिगेशन है ये।
ऐसा क्यों यार ऐसा तो ऐसा भी नहीं स्पेसिफिकली नहीं कह सकते आप यार।
नहीं, मैं आपको ये नहीं बोलूँगी, सेम वही बात है कि सब एक जैसे नहीं होते, लेकिन वो जो बोर्ड की कहानी शुरू है ना वो यहीं से शुरू हुई थी।
हाँ।
अगर हम कोई भी कंट्री में जाते हैं तो हमें अपने देश को मुझे लगता है एक अच्छी तरीके से प्रेजेंट करना चाहिए। भूलो मत तुम्हारी लिमिट्स क्या हैं।
बट आपको पता है मैं जो फोटो वायरल हो रही है उसमें इंडियंस एंड पाकिस्तानी नहीं लिखा हुआ, उसने मुस्लिम एंड हिंदू लिखा हुआ है कि हिंदू नॉट अलाउड, मुस्लिम नॉट, ऐसे रिलीजन बेसिस पे भी।
नहीं, वो ना आपने एक बोर्ड देखा होगा, एक वैन के ऊपर बोर्ड देखा होगा, वहाँ पे हुआ कैसा, वहाँ पे कुछ मुस्लिम्स लोगों ने एक वो बना दिया, मस्जिद होता है ना मिलके, तो वहाँ के जो कोरियंस हैं वो उसके सपोर्ट में नहीं है, तो पर्टिकुलर उस रीज़न के कोरियंस ने ऐसे बोला जैसे हमें नहीं चाहिए, जैसे आप मान लो आज राम मंदिर बन गया लेकिन उसके लिए कुछ लोग खड़े हैं ना वैसे वाला, लेकिन मेजोरिटी किसकी है, हमारी।
हाँ हाँ हाँ।
हम बोल रहे हैं कि नहीं हमें बिल्कुल लीगल एक्शन से ही मिला है जो भी है, तो वहाँ पे भी सेम वैसा ही है, लोग बोल रहे हैं एक बार छोटी सी जगह पे एक मस्जिद बना दी है तो कोरियंस उसके लिए अगेंस्ट है कि नहीं हमें ये नहीं चाहिए।
तो वो जो बनाया उन्होंने परमिशन के साथ बनाया?
हाँ हाँ सब बिल्कुल परमिशन के साथ।
तो वो हिंदुओं को क्यों लपेट रहे हैं?
अरे उनको ये शायद पता नहीं है कि हम लोग नहीं जाते मस्जिद।
वो एक ही तो नहीं मान रहे।
हाँ वो एक ही मान लेते हैं कई बार।
आ, वो एक ही मानते हैं। आ,
जैसे ना ए, मैं आपको बताती हूँ क्लब में और सीन क्या होता है। अब पाकिस्तानी, इंडियंस, बांग्लादेशी, श्रीलंका सब एक जैसे दिखते हैं।
सब सेम दिखते हैं, देखिए
अगर किसी लड़के ने या किसी बंदे ने कुछ गलत बोल दिया तो हर कोई बोलेगा कि इंडियन ऐसे ही होते हैं, इंडियन ही खराब है।
मेरे हिसाब से अगर किसी बंदे ने बोला तो इन चारों देशों का नाम खराब हो रहा है, सब सेम दिख रहे हैं।
हाँ ये तो है, पर मेजरली जैसे इंडिया फेमस है, इंडिया ज्यादा लोगों को पता है।
नहीं लेकिन बोलते हैं इंडिया, नहीं इंडियन ही बोलेंगे वो, क्योंकि हम लोग सब एक जैसे दिखते हैं ना, मतलब कहीं ना कहीं हम लोग के फीचर्स मिलते हैं तो सबको लगता है ये इंडियन ही है, तो ऐसा वाला सीन है।
हाँ
यार ये भी गलत सीन है
तो बहुत गलत है।
ये बहुत ज़्यादा होता है। और ये
और क्या क्या कुछ ऐसी चीजें और कुछ और बाहर आई
जो इंटरनेट पे फ्लोट कर रहा है।
इंटरनेट पे ऐसे आ रहा है कि Indians are not allowed in Korea. सबसे पहले तो ये टर्म बहुत गलत है। मैं एक स्कॉलरशिप से वहाँ पे हूँ, हर साल लगभग तीस से पचास साठ बच्चे हर साल इंडिया से जाते हैं। अगर कोई कंट्री तुम्हें अपनी कंट्री में बुला रही है, मतलब south korea जैसे इंडियंस को बुला रहा है, अगर वो बैन होंगे तो वो बुलाएगा ही क्यों? सबसे पहली चीज़ मुझे ऐसा लगता है। अगर उनको हमसे कुछ नफरत है तो हमें बुलाएंगे ही नहीं। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, इंडियंस आर नॉट अलाउड. ये हर जगह नहीं है, किसी भी क्लब में नहीं है, कहीं पे भी नहीं है। एक आधी जगह हुआ था लेकिन वो अब
वो भी हट गया। और किसी और ऐसा भी है कि जैसे आप तो सोल में रहते हो शायद, जो मेन कैपिटल सिटी है, वहाँ ऐसा नहीं है और इंटरनल सिटीज़ में ऐसा है, ऐसा भी कुछ है ही नहीं ऐसा मतलब।
हम्म हम्म हम्म। नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं ऐसा। नहीं, बहुत रेयर। वो जो एक क्लब के बाद किसी ने लगाया ना एक दो जगह, वो बस वहाँ पे हुआ, वरना उसके अलावा कहीं पे ऐसा नहीं है।
पर जैसे आप कह रहे हो कि मॉस्क भी खुले हैं वहाँ पे तो टेंपल भी है वहाँ पे?
बस एक मॉस्क वहाँ पे ऑलरेडी है। हाँ वहाँ पे टेंपल भी है, इस्कॉन भी है वहाँ पे।
टेम्पल्स हैं वहाँ पे? लोग करते हैं फॉलो?
हाँ हाँ, और बुसान में वो भी है, गुरुद्वारा भी है। उसके लिए कुछ नहीं लिखा अभी तक किसी ने, ये अभी नया बना है, उसके लिए ऐसा आ गया।
अच्छा। पर उन्होंने तो अच्छा।
तो आप गए हो कभी वैसे, कैसा है?
मैं मैंने ना वीडियो में देखा है, मैं कभी गई नहीं हूँ, लेकिन मुझे पता है क्योंकि मेरी फ्रेंड गई थी। बुसान में गुरुद्वारा है, वो वहाँ पे भी गई थी, लेकिन मैं मैं बुसान ही नहीं गई हूँ अभी तक, तो गुरुद्वारा दूर की बात है।
तो तुम फिर पूजा कहाँ करते हो अपने आपके पास आपके जहाँ पे आप रहते हो वहाँ पे है मंदिर?
मैं बहुत धार्मिक हूँ, मैं नवरात्र के नौ के नौ व्रत रखती हूँ, बिल्कुल ऐसे।
वाह यार। और आप नॉन वेज खाते हो?
नहीं, मैं वेजिटेरियन हूँ।
तो आपको दिक्कत नहीं आती वहाँ बाहर?
मैं खाना घर में बनाती हूँ।
हाँ।
क्या खाते हो वहाँ पे क्या क्या बना
बट वहाँ पे तो स्टोर्स पे भी वेज नहीं मिलता जैसे कुछ लेके लेने जाओ।
हाँ, कुछ चिप्स विप्स में भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। मैं ज़्यादातर सब्जी लेके आती हूँ, वहाँ पे ग्रॉसरी बहुत महंगी है, बहुत ज़्यादा।
क्या क्या मिलता है वहाँ पे बताना एक बार।
आलू, प्याज, टमाटर, ये तो बेसिक हो गए। इसके अलावा आलू दो सौ रुपये किलो,
कितने का है? कितने का है वो भी?
अच्छा।
अच्छा और तो प्याज हो रहा।
और धनिया बहुत थोड़ा सा, धनिया बहुत थोड़ा सा, चार ऐसे, चार समझ गए, स्टिक्स होती है ना जैसे, वो वो पड़ता है लगभग डेढ़ सौ दो सौ रुपये का धनिया, चार स्टिक्स बस।
धनिया?
यहाँ तो पाँच रुपए में इतना आ जा।
ये तो फ्री में मिलता ही नहीं। यहाँ तो फ्री, आंटियां फ्री गिरवा लेती हैं, बेटा फ्री तो डाल कुछ।
बहुत महंगाई है उधर, बहुत महंगा है। और उसके अलावा बंद गोभी वहाँ पे मिल जाती है, बैंगन मिल जाते और कैप्सिकम मिल जाती है। ये कुछ बेसिक सब्जी है, मूली बस। वरना अगर आप सोचो कि अरे आज मैं लौकी बना लेती हूँ, भिंडी बना लेती हूँ, फूल गोभी बना लेती हूँ, कुछ नहीं है ऐसा।
और राजमा वगैरह वो मिलता है?
वहाँ पे इंडियन स्टोर से ले लेती हूँ मैं।
अच्छा वो भी महंगा है?
महंगा है, महंगा तो है ही, बाहर आ रहा है तो।
तो मतलब जिस दिन राजमा बना उस दिन पार्टी है एक तरीके की।
नहीं, जिस दिन राजमा बना उस दिन एक ही दिन खाना बनेगा बस,
अच्छा। <laughs>
उस दिन वो राजमा तीन टाइम चलेंगे।
पनीर मिलता है पनीर?
पनीर नहीं मिलता है, टोफू मिल जाता है।
पनीर की जगह टोफू मिलता है ना?
और वहाँ का दूध भी इतना हल्का है, जैसे अभी मैं घर आई हूँ तो मैं चार पांच टाइम चाय पी रही हूँ, लेकिन जैसे ही मैं korea जाके चाय बनाऊंगी ना तो दूध का टेस्ट ही अलग हो जाता है, तो अब चाय छूट ही जाती है।
ओ, वहाँ ग्रीन टी ग्रीन टी ज़्यादा पी लेता है इंसान।
यहाँ भारी में साथ चाय चल रही है।
वहाँ पे बर्फ बर्फ पड़ रही होगी और लोग अमेरिकानो पी रहे होते हैं बर्फ डाल के ऊपर तक। वहाँ पे कॉफ़ी का बहुत ज़्यादा।
वहाँ पे स्नो भी गिरती है मतलब मेन सिटी में फुल पावर।
हाँ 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 हाँ, बहुत स्नो। हाँ, मैंने इतनी स्नो कभी नहीं देखी, बहुत स्नो होती है उधर भी,
यार क्या बात है।
और अभी वहाँ पे कैसा है पार्ट मतलब विंटर्स में माहौल कैसा रहता है उधर?
स्नोफॉल हो रहा है उधर।
नहीं पार्टीज वगैरह का।
कनाडा वैनाडा में तो कहते हैं लोग डिप्रेस हो जाते हैं क्योंकि बाहर नहीं निकल पाते, बहुत ज़्यादा ठंड।
korea बिल्कुल ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा नहीं है।
वहाँ पे भी ऐसा है?
वहाँ के लोग ना बहुत ज़्यादा, कैसे बोलते हैं हम कि शोइंग ऑफ में है वो लोग, उनको इंस्टाग्राम पे वीडियोस फोटोज़ डालना है। आप ये सोचो अगर वहाँ पे कोई कैफ़े हिट हो गया कि ये कैफ़े बहुत फेमस है, उसके बाहर लाइन होंगी, एक सिंपल लाइन नहीं, दूर पीछे तक आपको दिखेगा कि इतनी लंबी लाइन है बस उस कैफ़े में बैठने के लिए, फ़ोटो डालने के लिए।
अच्छा।
वाह और पेशेंटली वेट करते हैं।
हाँ, पेशेंटली, कोई धक्का मुक्का नहीं, खड़े रहेंगे वो वहाँ पे।
मतलब ये रियल लाइफ ज़्यादा जीने में इंटरेस्टेड है रेदर देन रियल।
तो ये खुश रहते हैं या डिप्रेस रहते हैं ये?
अ, वहाँ पे जो ये डिप्रेशन का रेट है ये भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है क्योंकि उनको वर्क प्रेशर बहुत ज़्यादा है और उधर ना लोग बहुत अकेले हैं, अकेले मतलब लोनली।
पर आपने बोलता लास्ट टाइम कि वो बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड रेंट पे कर लेते हैं, फिर भी अकेले हैं।
वो तो फिर थोड़ा सा टाइम, कितने टाइम के लिए ले लोगे रेंट पे, क्या तो एक दिन दो दिन तीन दिन लोगे, उसके बाद
ये थोड़ा कल्चर फिर से समझाओ रेंट लेने वाला।
पर इसके बाद जैसे किसी की पक्की, जैसे मैंने रेंट पे ली कोई बंदी, अब मुझे पसंद आ गई, उसे मैं पसंद आ गया और वो आगे की बातचीत चल रही है, तो ऐसे लोग भी तो होते होंगे कि जिनका प्यार में कन्वर्ट हो गया।
होता होगा, होता होगा, रह लेते होंगे जितने टाइम साथ में रह सकते हैं, उसके बाद
बट वो शादी वादी बच्चे बच्चे नहीं करते।
बहुत रेयर होता है ये। वहाँ पे शादी करते हैं लोग बट ये कम होता जा रहा है धीरे धीरे।
भाई ये रेंट का ना नया कॉन्सेप्ट है, काफ़ी लोग पहली बार सुन रहे होंगे, एक बार ढंग से एक्सप्लेन करो ये कि क्या है
बताओ।
बेसिकली korea में भी जापान में भी renting a boyfriend girlfriend scene होता है, बट korea में renting a boyfriend is very famous.
ये।
मैंने अभी तक रेंटिंग अ गर्लफ्रेंड नहीं सुना है। इसमें क्या होता है, कोई बंदा आप रेंट करते हो अपनी पसंद का या जो भी है, एक अमाउंट पे करके, और वो आपके साथ सारा दिन कैफ़े घूमेगा या आपके साथ टाइम स्पेंड करेगा to make you feel better. इसमें कोई भी फिजिकल एक्टिविटी इन्वॉल्व नहीं होती है।
बट वो ट्रेंड होते होंगे साइकोलॉजिकली, कैसे खुश करना है बंदी को, क्या बोलना है क्या।
आप उनको ग्रॉसरी शॉपिंग लेके जाओ, उनके साथ टाइम स्पेंड करो, उनकी बातें सुनो, वो ऐसा सीन है।
पर वहां पे मतलब इसका ये कहना है कि बंदे कम है और लड़कियों को नीड है, ऐसा कुछ है कि लड़कियां ज़्यादा लोनली फील करती है, बंदों को ज़रूरत नहीं है ज़्यादा?
नहीं नहीं, ऐसा लोनली फील, लोनली फील वो करते हैं जो अकेले हैं उधर, और उधर बहुत लोग डिप्रेस रहते हैं, उधर बहुत ज़्यादा वर्क प्रेशर है।
बट जैसे आप बता रहे थे पार्टी कल्चर इतना ओपन है, लड़कियां लड़के अप्रोच करते हैं एक दूसरे को, फिर कैसे लोनली है वो
हाँ बहुत ज़्यादा।
हम्म।
जब सब कुछ मिल रहा है इजीली मिल भी।
लोनली वाले लोग अलग होते हैं। अब हमारी एज के लोग लोनली नहीं होंगे शायद, मुझे लगता है बीस इक्कीस बाईस पच्चीस छब्बीस अट्ठाईस साल के हम ठीक होते हैं, लेकिन एक एज आती है जब आपको पार्टी करने का भी मन नहीं करता है, तो आप वो क्लब नहीं जाओगे, आप अकेले पढ़ते जाओगे, वो लोग लोनली होते जाते हैं।
हम्म।
ये मतलब तीस के बाद की बात कर रहे हो आप, तीस प्लस है ये एज ग्रुप।
हाँ उधर है लोनली सीन, उधर बहुत ज़्यादा है, लोग बहुत डिप्रेस।
और सुसाइड रेट भी आप बता रहे थे बढ़ रहा है।
हाँ उधर ना सुसाइड रेट बुढ़ों का ज़्यादा है।
सुसाइड क्यों बढ़ रही है वहाँ पे?
वहाँ पे ऐसा सीन है कि लोग इतने ज़्यादा अकेले हैं, जैसे ना आ,
वो लोग शादी क्यों नहीं कर रहे हैं, सीन क्या है ये, अकेले क्यों पड़,
मुझे लगता है मेरी मैम से मैंने पूछा था, मेरी मैम ने बोला था कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, खर्चा बहुत ज़्यादा हो जाता है एक शादी का, उस रिश्ते को निभाने का।
पर वहाँ पे तो वो कॉन्सेप्ट नहीं कि इंडिपेंडेंट है दोनों और एक दूसरे का घर एक घर चला रहे हैं दो, ऐसा कुछ नहीं है कि आदमी ही चलाता है।
वहाँ पे ना शादी करने का जो मेन लॉजिक है ना लोगों का, वो ख़त्म हो चुका है। शादी कोई नहीं करना चाहता।
शादी नहीं करनी, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं चाहिए, पैसा मेरा खराब होगा, मैं लोनली मरूंगा।
और मैंने वहाँ पे एक और चीज़ नोटिस की, जैसे आप मान लो कोरियंस हैं, उनको ब्रांड्स बहुत ज़्यादा पसंद है।
वही हवाबाजी जो तुमने बताया, शो ऑफ।
हाँ एग्जैक्टली।
जैसे किसी ने गुची पहना तो उसे ज्यादा भाव देंगे।
उधर है, उधर मेरी एक फ्रेंड है, उसका नाम टेफी है, तो वो एक नहीं नहीं नहीं, वो पोलैंड से है, तो वो वहाँ जाती।
वो कहाँ से हैं? वो वहीं से हैं?
सिंगल सिंगल है हाँ।
टेफी नहीं, उसकी शादी हो रखी है, बट वो korea में रह रही है।
पढ़ रही है वो भी।
हाँ मतलब आप एज अ बोल सकते हो, एज एन इन्फ्लुएंसर वहाँ पे है वो, एज अ मॉडल वहाँ पे है korea में।
कोई सिंगल भी है?
<laughs>
रेडी टू मिंगल भी ऐसा दीपक पूछ रहा है।
बात हो सक बात हो सकती है क्या वहाँ?
मैं जो पूछ रहा हूँ मेरे भाई से मन में बात हो जाती है। और भाई
इसकी जगह मैं पूछ लेता हूँ। <laughs>
हाँ क्या हाँ फिर?
टेफी एक स्टोर में जाती है, तो उसके पास एक बैग था, उधर लोगों को ब्रांड्स का इतना ज़्यादा हुआ है, तो वहाँ पे किसी जो वहाँ पे वर्कर थी उन्होंने बैग पकड़ा और बोला अरे बैग बड़ा सुंदर है ये वो, सो तो किसका है? वो सुनना चाहती थी कि वो कोई ब्रांड का नाम लेगी, तो बट उसने बोला कि अरे ये तो ये बस मुझे नहीं पता है, मेरी फ्रेंड ने गिफ्ट किया। तो उसने जितना एक्साइटमेंट के साथ लिया था ना, उसने वैसे ऐसे रख दिया वापस।
ये तो सदर बाजार का।
अच्छा।
तो उसने बताया कि यहाँ पे लोगों को है मतलब ऐसे ब्रांड्स होने चाहिए, तुमने ब्रांडेड कपड़े पहने, उधर बहुत मैटर करता है लोग।
उसे लगा है कोई महंगा ब्रांड बोलेगी
हाँ
यार ये तो फिर कोई अच्छी आदत नहीं हुई, ये तो बुरी आदत।
और बैग निकला सदर बाजार का।
वहाँ पे आप आप क्या कर सकते हो, वहाँ पे सबका माइंडसेट ऐसा हो चुका है, ज़्यादातर लोग ऐसा सोचते हैं कि ब्रांडेड पहनना, और वहाँ पे आप जाओगे ना आपको ऐसा लगेगा हर कोई मॉडलिंग कर रहा है, हर कोई इतना सुंदर दिखता है
अच्छा ऐसे कैसे?
यार सबकी शक्लें सेम सी तो है वैसे, ये चीज़ तो है
उधर। हमें वो लोग हमें ऐसा बोलते हैं, जैसे हम उन्हें बोलते हैं ना कि अरे इन सबकी शक्लें सेम है, वो लोग हमें ऐसा बोलते हैं कि हम सबकी शक्लें सेम है।
अच्छा ये तो उल्टा चोर कोतवाल को डांटे हो गया।
ये तो कोई लॉजिक ही ना हुआ।
नहीं, क्योंकि हमारी आंखें बड़ी है ना उनके लिए।
यार, ये तो उल्टा चोर कोतवाल को डांटे है।
यार अब अब हम तीन को कोई सेम शक्ल का बता दे कैसे बता देगा?
नहीं, मेरी एक फ्रेंड है, उसको वरुण धवन, सिद्धा उसके साथ कौन था, सिद्धार्थ मल्होत्रा और एक और हीरो, नहीं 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 नहीं, वरुण धवन, सिद्धार्थ मल्होत्रा और रणबीर कपूर, तीनों सेम लगते हैं,
सिद्धार्थ मल्होत्रा और आलिया भट्ट सेम लगे, सेम लगे।
अच्छा।
तीनों सेम, वो कभी रिकॉग्नाइज नहीं कर सकती। जैसे हम लोग बोलते हैं ना इनकी आंखें छोटी हैं तो सब सेम लगते हैं, उनके हिसाब से हम सबकी आंखें बड़ी हैं, हम सेम लगते हैं।
ओ।
वैसे जैसे आपने लास्ट टाइम बताया था कि आप बीटीएस के कॉन्सर्ट में गए थे और एक अलग एक्सपीरियंस रहा था, थोड़ी और बातें करना चाहता हूँ बीटीएस के बारे में। अभी क्या चल रहा है उनकी लाइफ में, आपने कोई और नया कॉन्सर्ट वहाँ पे अटेंड किया, कुछ बताओ उनके बारे में।
बेसिकली बीटीएस अब आएगा 2025 में।
ऐसा क्यों?
बीटीएस गया है आर्मी ट्रेनिंग के लिए। korea में ऐसा होता है कि हर लड़के को दो साल की आर्मी ट्रेनिंग करनी पड़ती है। बेसिकली south korea और north korea का अभी भी वो नहीं हुआ है, सुलह नहीं हुई है। और देखने को दोनों देश अपना अपना काम कर रहे हैं अलग अलग, लेकिन कल को अगर कुछ हो जाए उससे पहले ही साउथ कोरियंस जितने भी हैं वो इस मामले में जितने भी लड़के हैं वहाँ पे उनको ट्रेन करना चाहते हैं। कल को ऐसी कोई दिक्कत आ जाए तो उनकी जो पूरी कंट्री है वो एज एन आर्मी खड़ी हो।
तो इसलिए ये सबको दो या तीन साल की ट्रेनिंग होती है आर्मी की, ये लेना ज़रूरी है।
ओके।
और लड़कियों के लिए भी?
नहीं नहीं, लड़कों के लिए सिर्फ। अब आप पहले ले लो, कॉलेज करते ही ले लो या बाद में लो थोड़ा, लेकिन एक एज होती है। लेकिन बीटीएस के उन्होंने थोड़ा आगे बढ़ा दिया था, तो अभी बीटीएस ट्रेनिंग में गया है, अब पूरा का पूरा चले गया है, मतलब ये लोग वहाँ पे ट्रेनिंग लेंगे। उसके बाद 2025 में होगा अब इनका जो कॉन्सर्ट होगा,
अच्छा।
अच्छा।
2025 में, जब ये साथ में आएंगे।
वैसे ऐसा कहा जाता है कि बीटीएस के बारे में कोई कुछ नेगेटिव बोल देता है तो उसको बहुत हेट मिल जाती है, और सोशल मीडिया पे भी इवन हर जगह ऐसा मतलब रियल लाइफ में भी लोग करते हैं, जैसे हमने सुना है। तो जब तुम पॉपुलर होते हो, पब्लिक फिगर होते हो, लेकिन तुम्हारे लवर्स के साथ हेटर्स भी होते ही हैं। तो तुमने कोई ऐसा कुछ देखा वहाँ पे कोई हेट कर रहा हो, फिर उसके बाद कुछ तगड़ा कुछ गलत हो गया वहाँ पे उसके फैंस ने कुछ कर दिया हो?
बेसिकली इंटरनेट पे होता है। यहाँ एक सीन हुआ था, उन कई लोग, मैंने बताया था ना कि क्रेजी फैंस होते हैं, कई लोग बहुत प्यार करते हैं और कई लोग बहुत प्यार में आगे बढ़ जाते हैं ना। तो एक वीडियो, पता नहीं मुझे बोलना चाहिए नहीं बोलना चाहिए, एक लड़की की एक पिक्चर वायरल हुई थी। बेसिकली जिस शायद प्लेन में जिमिन है उनमें बीटीएस में वो था, उसने वो वहाँ का टॉयलेट यूज़ किया था उस प्लेन का। तो वहाँ पे एक लड़की ने फ़ोटो डाली थी उस टॉयलेट के साथ, ये मैंने पढ़ा था ट्विटर में, उसने फ़ोटो डाली थी जिस सीट पे वो बैठा था उसके साथ।
वो भी था टॉयलेट में?
नहीं, लाइक लिटरली उसकी जीभ बाहर थी, उसको ऐसे करते हुए she was like she clicked the picture and उसने अपलोड की थी वो पिक्चर।
तो वो तो प्राइवेट जेट में उड़ते होंगे, वो कहाँ पहुँच गई वहाँ पे?
अरे पता नहीं क्या था ये, कुछ मैंने पढ़ा था ऐसे किस्से आते हैं, कई लोग पागल हो जाते हैं, मुझे लगता है बहुत ज़्यादा ही उनकी दीवानगी ऐसे बढ़ जाती है कि ऐसे सीन्स हो जाते हैं उनके साथ।
तो मतलब दीवाने ज्यादा हैं, हेटर जो ये कह रहा है वो नहीं है।
हेटर्स पता है कौन? इंडिया के लड़के तो बीटीएस इसलिए हेट करते हैं, आप लोग को पता होगा, क्योंकि इंडियन लड़कियां बीटीएस की तरफ
बीटीएस की फैन और इंडियन लड़के सोचते हैं कि इनमें ऐसा क्या है,
हम तो नहीं करते उन्हें हेट,
कर, थोड़ा तो करते हो।
हम हम तो बीटीएस को रिस्पेक्ट करते
हमें तो पसंद है वो
<laughs>
यार। जो लोग इतने क्राउड भर रहा है, लोगों को खुश कर रहा है, हम आर्टिस्ट है ना यार, हम तो समझते हैं कि वो आर्ट सर्व कर रहे हैं, हम उनकी रिस्पेक्ट करते हैं।
नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि हर किसी को पसंद करने की वजह नहीं होती है, ठीक है, वो लोग ऐसे ही उनको पसंद आता है उनका गाना, उनको वो अच्छे दिखते हैं इसलिए वो पसंद कर रहे हैं। और उसमें एक और चीज़ हो जाती है कि अगर वो लोग कहीं परफॉर्म कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, इंडियन लड़कों को ऐसी प्रॉब्लम होने लग गई आजकल कि हमारी लड़कियां वहाँ जा रही हैं इसलिए उनका हेट बीटीएस के लिए है।
पता है, मैं बता रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है।
तो इस केस में लड़कियां पागल हुई ना थोड़ी, वो कुछ ज्यादा ही कर देती।
अरे पता है क्या, ऐसा कुछ नहीं है।
हर कोई नहीं होता है हेट देने वाले, उनको पता है कौन है जिनको ये लगता है कि हेट देने वाले, आपको भी हेट देने वाले होंगे ना, वो वेले लोग होते हैं हमेशा, मुझे ऐसा लगता है।
नहीं वो तो ठीक है, बट मैं यहाँ पे एक बात कहना चाहता हूँ, जैसे मान ले no offence to BTS fans, but ऐसा है कि अगर कोई, जैसे तुम उसका म्यूज़िक पसंद करते हो, तुम उन्हें लाइक करते हो, फॉलो कर रहे हो, तो कुछ लोग एम ही तुम कर रहे हो मैं भी कर रहा हूँ, चलो मतलब ये
हाँ
देखा देखी मैं,
देखा देखी मैं भेड़ चाल, ये चीज़ थोड़ा सा है। अदरवाइज हाँ वो बढ़िया कर रहे हैं म्यूजिक तो उनका।
तू ये लड़कियों में कह रहा है कि लड़कियों में देखा देखी है।
हाँ मुझे ऐसा मुझे ऐसा गर्ल्स ऐसा करती मुझे ऐसा लगता है।
लड़के भी करते
मत बोल ऐसा।
भाई देखा देखी तो गलत है ना, मैं ये थोड़ी कह रहा हूँ कि तुम उन्हें अच्छा पसंद मत करो।
लगता है लड़के भी करते हैं ऐसा, लड़के भी करते हैं। आप सलमान खान के फैंस होंगे, नहीं मैं सलमान खान नहीं बोलूँगी, मैं कुछ भी बोलती हूँ पॉडकास्ट में आके। मैंने सलमान खान के बारे में बोला था पिछली बार कि सलमान खान को नहीं जानते korea में लोग, नहीं जानते, नॉर्मल सी बात है, नहीं जानते, korea में नहीं जानते।
हाँ।
उसके ऊपर इतनी वीडियोस,
यार सलमान खान को बताओ
<laughs>
इतना हेट, इतना हेट मेरे कमेंट सेक्शन में ऐसे कि आप कैसे बोल
korea में नहीं जानते।
वो तो चलो हो जाता है।
सकते हो।
अरे यार अब कोरियन एक्टर्स होंगे उनको यहाँ पे नहीं जानते, कोई बड़ी बात थोड़ी है।
हाँ एग्जैक्टली, हम्म हम्म वही वैसा ही सीन है
पर वो भाई है वो ज़्यादा फ़ेमस तो है यार।
इंडिया में।
इन <laughs>
वहाँ पे फेमस है तो आमिर खान।
हाँ ये तुमने पहले बताया था।
हाँ आमिर खान फेमस है उधर, क्योंकि वो थ्री इडियट्स की वजह से। थ्री इडियट्स वहाँ पे हर किसी ने देखी है।
फुनसुक वांगडू।
हम्म थ्री इडियट्स सबने देखी है। और दूसरा वहाँ पे नोरा फतेही, मैंने पहले भी बताया था, नोरा फतेही भी बहुत फेमस है।
उसने क्या करा है?
उसका वो गर्मी गर्मी सॉन्ग आया था ना,
उसने कौन सी मूवी कर ली वहाँ?
ओ।
आ, हाँ उससे मतलब उसके बहुत सारे सॉन्ग्स हैं, कोरियंस के बहुत सारे रिएक्शन मिल जाएंगे आपको यूट्यूब पे। नोरा फतेही
korea में क्लब्स में हिंदी गाने या बॉलीवुड गाने बजते हैं?
बहुत रेयर, एक ही गाना बजता है, एक क्लब है बहुत अच्छा, गोगोज नाम है उसका, होंगदे में। अगर आप लोग कभी korea जाते हो तो उस क्लब ज़रूर जाना, वो क्लब बहुत अच्छा है। वहाँ पे बस एक गाना बजता है, वो वाला गाना है ना पंजाबी, वो शायद थर्टी सेकेंड्स के लिए बजता है। हाँ
यही वाला एमसी पंजाबी।
यार ये तो भाई पूरा ग्लोबल गाना है यार।
हुणे हुणे हुई मुटियार,
तो मुंडिया तो बच के रही।
यूनिवर्सल सॉन्ग है ये।
हाँ वही जस्ट फॉर यही यही लाइन, वही थर्टी सेकेंड्स की बीट।
आ, और उसकी भी थर्टी सेकंड्स की बीट बजती है और फिर उसके बाद भी वो आया था टेक्नो वाला।
लेकिन आप
एक बात बताओ, इ- इस गाने पे कोरियंस डांस करते हैं, ट्रिप लेते हैं?
अरे सब, अरे हमारे हिंदी गाने किसी को भी नचा सकते हैं।
हैं? अरे वाह भाई वाह।
हाँ ये तो बात बढ़िया कही आपने।
सही बात है। और वहाँ पे कोई नया एक्सपीरियंस हुआ हो आप इतना टाइम हो गया पिछले पॉडकास्ट को कुछ नई बात कोई नया किस्सा हुआ हो आप?
और
मैं वो बताना चाहूँगी आप लोगों को, जैसे मैंने पिछली बार बताया था कि वहाँ पे हर कोई ब्यूटी स्टैंडर्ड्स, हर कोई, हाँ उधर ऐसा है, उनका वो कल्चर है कि वो करते ही हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ सामने आ रही थी कि लोग बोल रहे थे, लोग ये इसलिए करा रहे हैं, अगर आपकी नाक लंबी नहीं है, आपकी बॉडी उस प्रोपोर्शन में नहीं है, कंपनी रेज्यूम में मांगती है या उनका वर्किंग क्राइटेरिया होता है ये।
सही में?
अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा बोला जा रहा था ना वीडियोस में कि गोरा रंग होना चाहिए, आपकी नाक लंबी होनी चाहिए, हाइट इतनी होनी चाहिए।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
इवन उसमें ये भी मेंशन था कि आपके बॉडी साइज़ या आपके ब्रा साइज़ ये होना चाहिए, लिटरली क्लियरली मेंशन था, तब आपको वो कंपनी हायर करेगी। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये बैन हो चुका है korea में। कोई भी कंपनी, ये इलीगल है पूछना, कोई भी कंपनी आपसे ऐसे क्वेश्चंस नहीं पूछती है।
बट ये पहले था,
नहीं, बहुत पहले, बहुत साल पहले, बहुत साल पहले, अभी ऐसा कुछ नहीं है।
बैन हुआ है तो मतलब हो सकता है हो।
तो ऐसा अगर लोग सोचे कि यार हम korea जाएंगे कल को हमें ये पूछा जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ मॉडलिंग कंपनीज पूछती हैं, And that is fine modelling और एक्टिंग कंपनीज में उन्हें चाहिए।
मॉडलिंग तो पूछ सकते।
हाँ मॉडलिंग कंपनीज में तो हाइट फेस और लुक्स का ही खेल है जब आप मॉडल हो तो।
सही बात है।
सही बात।
आपने कभी फेस किया रेसिज्म या एनी सॉर्ट ऑफ हेट या इंडियंस को लेकर आपने खुद से खुद फेस किया हो?
देखो अगर मैं बोलूँगी कि अ, मैंने नहीं किया तो लग सकता है झूठ बोल रही हूँ। मैंने ना बहुत छोटा सा किस्सा हुआ था मेरे साथ, बहुत छोटे मोटे हुए थे जिनको मैं रेसिज्म में काउंट ही नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है ऐसे किस्से तो इंडिया में भी हो जाते हैं।
बताओ।
जैसे मैं एक बार बस में बैठने जा रही थी तो एक आंटी थी, मैं जैसे ही बैठने लगी उन्होंने बोला नहीं मैं बैठूंगी इधर। मुझे ऐसा लगा ये नॉर्मल है, कई बार बुढ़े लोग होते हैं ना अपने उसमें रहते हैं कर देते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि ये रेसिज्म है।
हाँ ऐसे दिल्ली मेट्रो में तो खूब हो जाए।
ये तो पूरे वर्ल्ड में हो रहा है ये।
एक हमारी आंटी फ़ेमस हुई अब कैसे खड़ी कंट्रोल में?
कंट्रोल में हाँ। इंग्लिश में लड़ाई हो रही है मेट्रो में। You what are you
you तेरी माँ की।
नहीं नहीं ऐसा नहीं है कुछ भी रेसिज्म मैंने उधर रेसिज्म है, मैं ऐसा नहीं बोलूँगी कि नहीं है, लेकिन आप ये नहीं बोल सकते कि हर कोई रेसिज्म फेस कर रहा है, जबकि मुझे सुनने में हमेशा ये मिला है। मैं आपको किस्सा शेयर करती हूँ। मैं एक वॉशरूम, korea में क्या है बर्फ़ पड़ रही थी और मुझे एक इवेंट अटेंड करना था, तो जब बर्फ़ पड़ती है, अब मैंने बताया ना वहाँ पे लुक्स भी मैटर करते हैं और आप चाहोगे कि आप अच्छे बन के जाओ, तो मैं हमेशा अपनी हील्स वगैरह कैरी करती हूँ साथ में। तो मैं वो विंटर बूट्स पहन के, स्नो बूट्स पहन के गई थी और मेट्रो स्टेशन में, मतलब क्या बोलते हैं, वेन्यू पहुँचने से पहले मैंने स्टेशन में ही चेंज करने का सोचा। तो जैसे ही मैं वॉशरूम घुसती हूँ तो एक बहुत बुजुर्ग आंटी थी, उन्होंने देखा, वो जा रही थी बाहर, मैं अंदर आ रही थी, वो वापस से आती है अंदर, उन्होंने मुझे पूछा कि आप कौन सी कंट्री से हो? मैंने बोला कि मैं इंडिया से हूँ। वो मुझे बोलने लगी कितनी सुंदर हो आप, आपकी आंखें कितनी सुंदर हैं, ये वो सब। उन्होंने मेरी बहुत तारीफ़ करी, जबकि मुझे लेट हो रही थी, बट मैं उन्हें कुछ बोल नहीं पाई। और जाते जाते बोलती है कि इंडिया की लड़कियाँ korea की लड़कियों से ज़्यादा सुंदर हैं, और ऐसे ही बोला आपका दिन अच्छा जाए वगैरह, मुझे ब्लेसिंग्स।
ओ,
खड़ा सच बोल दिया।
हाँ तो ऐसा नहीं है, वहाँ पे लोग बहुत अप्रिशिएट करते हैं इवन रंग को भी। देखो अच्छे बुरे लोग हर जगह होते हैं, ऐसा तो है नहीं आपको हर कोई बोलेगा कि सुंदर है, कोई ना कोई बोल देगा कि यार ये कैसा दिखता है, हर किसी के अपने ओपिनियन होते हैं। लेकिन मुझे रेसिज्म नहीं फेस करना पड़ा है। वहीं पे मेरे फ्रेंड्स हैं जिनके साथ किस्से हुए हैं, जैसे आ, मेरे कुछ फ्रेंड्स एक रेस्टोरेंट में गए थे खाना खाने, तो वहाँ पे बहुत सारे कोरियंस भी खाना खा रहे थे। तो वहाँ के जो ओनर थी ना, वो लोग बात कर रहे थे, खाना खा रहे थे, तो उन्होंने बोला कि अगर खाना खाना है तो चुपचाप खाओ, यहाँ पे बात करना अलाउड नहीं है, सिर्फ उनको।
अच्छा।
और ऐसा बोल के चली गई।
बाकी सब भी बात कर रहे थे।
बाकी सब भी बात करते, सिर्फ वो टेबल पे आई, तो उन लोगों को थोड़ा अजीब लगा कि ये क्या है। तो ऐसे किस्से हो जाए।
इसको तो वैसे रेसिज्म ही कहेंगे।
हाँ ये रेसिज्म ही है।
ये तो क्लियर कट भाई, ऐसे जैसे अभी हम थाईलैंड गए थे, हम तो दुनिया भर की अपनी लैंग्वेज में क्या क्या बातें कर रहे हैं, कहीं भी बैठे कुछ भी कर रहे हैं, कोई आके रोक देगा तो फिर तो ये जैसे
हाँ अगर सब खाना खा रहे हैं, मैं बोलूँ कि नहीं तुम नहीं खाओगे बस, तो आपको लगेगा ना कि ये क्या बात हुई।
अगर मान लें सब लोग शांत होते, कोई बात ही नहीं कर रहा है, फिर किसी और को भी टोका गया होता फिर तो सही भी था।
हम्म
यहाँ तो हर कोई बात कर रहा है फिर भी टोक रहे हैं।
बात तो सही है यार।
तो उसने बोला कि उनको फील हुआ कि अरे सब बात कर रहे हैं आप हमें आके क्यों बोल रहे हो सिर्फ। तो लोगों ने खाना खाया और चले गए, क्योंकि आप ऐसे फॉरेन कंट्री में लड़ना नहीं चाहते हो ना कहीं पे भी खड़े रह के ऐसा। तो ऐसे छोटे मोटे किस्से, जैसे एक और मेरी फ्रेंड थी, वो लोग बस में चढ़ रहे थे, उनके पास ड्रिंक्स थी, तो उस टाइम पे कोविड का टाइम चल रहा था और ड्रिंक्स अलाउड नहीं था लेके जाना, लेकिन ड्रिंक्स बंद है अगर आपकी तो आप लेके जा सकते हो। उन बस वाले ड्राइवर अंकल ने उनको चढ़ने ही नहीं दिया, बोला कि ड्रिंक्स फेंको पहले अपनी।
बंद ड्रिंक्स के साथ ही। अच्छा।
भाई वैसे अगर मान ले कोविड के टाइम पे ये रूल बना बना हुआ है उस टाइम पे तो फिर तो सही है।
नहीं ड्रिंक्स बंद है अगर तो आप लेके जा सकते हो, सील्ड ड्रिंक्स थी वो, हाँ सील्ड कप्स थे वो, वो पी नहीं रहे थे। उन्होंने बोला है कप्स फेंको तब अंदर आ सकते हो आप, ऐसे।
बताओ यार ये भी गलत बात है।
तो रेसिज्म रेसिज्म होता है हर कंट्री में होता है मुझे लगता है, बट ऐसे भी नहीं कि आप बोलो बहुत एक्सट्रीम हो गया।
और ड्रिंक्स के बारे में बताओ, तुम वहाँ पर पार्टी वार्टी करते हो तो कौन सी कौन सी ड्रिंक्स हैं?
हम्म।
विस्की, वॉडका, बियर
सब सब मिलेगा आपको, सब मिलेगा बस।
और यही वाले ब्रांड्स है इंडिया वाले ब्लैक।
हाँ कुछ उनके अपने बाहर के भी आ जाते हैं, फॉरेन के भी कुछ ब्रांड्स होते हैं, मुझे ऐसे पर्टिकुलरली नाम तो नहीं पता है।
तुमने पी है वैसे वहाँ से फॉरेन ब्रांड्स?
हाँ मैंने भी है।
कैसी बढ़िया होती है? इंडिया से बढ़िया है, जहाँ जो मिलते हैं उनसे बढ़िया है।
<laughs>
<laughs> क्या कह रही है?
पार्टी करने आओ korea.
ड्रंक वीडियो भेजते फिर देखना तुम। <laughs>
नहीं नहीं मैं उतना पीती हूँ कि मैं घर चली जाऊँ आराम से।
हाँ ज़रूरी यार दूसरे देश में तो आपको।
और वैसे एक्सपेंसिव है मतलब ड्रिंक्स वगैरह?
हम्म, आप मान लो एक वोडका शॉट आपको पड़ेगा, एक वोडका शॉट, सिर्फ एक वोडका शॉट आपको पड़ेगा, नहीं दो शॉट मान लो आपको पड़ जाएंगे चार सौ से पाँच सौ के, दो शॉट बस, इतना इतना सोच,
अच्छा।
इंडिया में भी इतना ही होता है क्लबों में।
मतलब आपको महंगा नहीं लगेगा। अगर हम पार्टी कर सकते हैं तो आप लोग तो रात भर पार्टी कर सकते हो।
और वहाँ थोड़ी लड़कियां और ओपन अप हुई बात करती हैं इंडियन लोगों से या क्या?
कह रहा और ओपन अप हुई कुछ सुधार है पहले से।
देखो अगर कोरियंस,
पहले से
अगर उनको
कुछ उन्हें उनको काउंसलिंग मिली है।
अच्छी हुई। हाँ।
नहीं, अगर आपको कोरियन आती है तो तो आपके फ्रेंड्स बन जाएंगे, अगर उनको इंग्लिश आती है तो भी वो आपके फ्रेंड्स बन जाएंगे, लेकिन अगर आपके बीच में एक कम्युनिकेशन बैरियर है तो वो रहेगा ही।
उन्हें इंग्लिश नहीं आती बिल्कुल।
कोरियन गर्ल्स प्लीज इंग्लिश सीखो।
बट आपको अगर आप उधर कभी आते हो तो आपको बहुत मज़ा आएगा, बहुत सुंदर कंट्री है।
बनाते हैं प्लान वहाँ का। कब तक आप वहाँ पे?
तुम तो वापस आ रहे हो यार
अभी थोड़ी आ रही हूँ,
कितने टाइम बाद?
विद इन सिक्स सेवन मंथ्स।
सिक्स मंथ्स में मेरा कोर्स होगा, उसके बाद साल डेढ़ साल शायद दो साल मैं जॉब कर लूँ, फिर मैंने शादी भी करनी है टाइम से।
हम्म, ये भी है।
तो फिर तो चल लेंगे इतने टाइम में।
अरे आप लोग आना
आना चाहिए वहाँ पे आना चाहिए इंडियंस को वहाँ पे बढ़िया देश है।
आना चाहिए, घूमो, हर कंट्री घूमनी चाहिए। बट आप लोग ये सोच के आना कि अगर आप वेजिटे आप वेजिटेरियन हो,
हाँ वेजिटेरियन है तीनों।
पर फिर यारों को बदतमीजी नहीं पसंद कि वो बोले चुप हो जाओ, लेकिन क्योंकि हम तो हल्ला काट
नहीं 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 नहीं, कोई ऐसा नहीं बोलेगा।
क्यों?
फिर तो क्योंकि हम उल्टा बोलते हैं गो मेक your food.
यार हम तो हम तो चुपचाप खाना खा ही नहीं सकते कभी।
Go make your food, we will talk.
नहीं नहीं, मैंने आपको बताया कि मेरे फ्रेंड्स के साथ कहीं पे ये हुआ। अब हम भी तो जाते हैं, मुझे तो आज तक किसी ने नहीं बोला कि बात मत करो।
हाँ।
लेकिन आप लोग ये सोच के आना कि आप लोग को थोड़ा वेजिटेरियन फूड मिलने में प्रॉब्लम हो सकती है।
वैसे वहाँ के लोग बहुत जजमेंटल हैं, किसी को भी चलते फिरते जज कर लेते हैं अगर कोई रोड पे ऐसे हम लोग
नहीं, वो आपकी तरफ ध्यान भी नहीं देंगे, ये बहुत गलत फहमी है लोगों को।
हैं।
जैसे आप मेट्रो में घुसोगे, हमारी मेट्रो में कैसे चिल्लम चिल्ली मची रहती है ना, आपने देखा है इंडिया की मेट्रो, दिल्ली मेट्रो कैसी है, इतनी फेमस हो चुकी है हर जगह।
हाँ।
तो वहाँ पे लोग अपने फ़ोन में ऐसे बैठे रहेंगे, वो ऐसे भी नहीं देखेंगे आपको। आप लाइन से देखना, सब ऐसे फ़ोन में होंगे, ऊपर भी नहीं देखेंगे।
अच्छा।
उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है आसपास कौन बैठा है, वो ध्यान ही नहीं देते।
वो रोबोट है क्या?
वहाँ पे मतलब पब्लिक में अश्लील हरकतें होती हैं जैसे नहीं।
नहीं, बहुत कम कपल्स दिख जाएंगे आपको, वो लवी डवी ऐसे ऐसे।
वैसे अलाउड है वहाँ पे पीडीए करना थोड़ा कि किस कर सकते हो आप रोड पे अलाउड है?
हाँ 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 it's allowed.
जैसे इंडिया में तो अलाउड नहीं है।
हाँ नहीं अलाउड है वहाँ पे।
अच्छा, पर लोग करते नहीं है।
नहीं बट ज़्यादा ऐसा कुछ दिखता नहीं है, बहुत रेयरली कपल्स दिख जाएंगे आपको हाथ पकड़ के थोड़ा ये वो कडल करते हुए ऐसे सड़क पे, बट ऐसा कुछ नहीं दिखेगा।
और वहाँ बॉलीवुड मूवी रिलीज होती है थिएटर्स में?
नहीं, अभी पिछले टाइम कुछ हुई थी, एक आधी मूवी कोई हुई थी, साउथ इंडियन मूवी रिलीज हुई थी, कभी कोई एक हो जाती है क्योंकि वहाँ पे ऑडियंस नहीं है ना उतनी वो देखने वाली, जैसे हमारे
हम्म बट वहाँ पे इंडियन लोगों की इंडियन लोगों की कम्युनिटी है जो लोग फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं।
बहुत ज़्यादा। हाँ मैं भी जाती हूँ वहाँ पे, दिवाली फेस्टिवल होता है एक, रिसर्चर रिसर्चर्स इन korea करके, इंडियन रिसर्चर्स इन korea करके, जैसे उन्होंने दिवाली इवेंट वो कुछ कुछ ऑर्गेनाइज कराते हैं।
तो बहुत सारे इंडियंस आते हैं वहाँ पे और अपने ट्रेडिशनल कपड़े वपड़े पहन।
हाँ काफ़ी बहुत है। हाँ अब दिवाली फंक्शन हमने मनाया था, उसमें सब पहन के आए थे ट्रेडिशनल, और वहाँ पे हम लोगों ने परफॉर्म किया, जिसको परफॉर्म करना है परफॉर्म करो, इंडियन स्टॉल्स लगेंगे, समोसे, कोई इंडियन गाना गा रहा है, कोई डांस कर रहा है, हाँ ऐसे सेलिब्रेट कर रहे हैं दिवाली साथ में।
क्या परफॉर्म किया? अच्छा। और वो जो कोरियंस है वो अटेंड करते हैं कुछ लोग? फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स आते हैं?
हाँ हाँ आते हैं आते हैं आते हैं आते हैं कोरियंस आते हैं अटेंड करने, और उनको मज़ा भी आता है बहुत।
कोरियंस इंडिया के बारे में क्या सोचते हैं, जनरल परसेप्शन क्या है? वो लोग ट्रैवल करते हैं इंडिया या?
वो सबसे पहली बात, आप किसी भी उनसे पूछो कि इंडिया के बारे में क्या पता है, तो सबसे पहले उनको इंडिया का खाना बहुत पसंद है।
अच्छा,
मैं जितने भी इंडियन रेस्टोरेंट्स में गई हूँ ना korea में, सब भरे रहते हैं, सब कोरियंस को इतना ज़्यादा पसंद है वो chicken butter masala, naan, they love it.
अच्छा।
उनको खाना बहुत।
और वो कल्चर क्या फॉलो करते हैं?
रिलीजन।
रिलीजन ज़्यादातर बुद्धिस्ट हैं लोग उधर, बुद्धिस्ट और <coughs> क्रिश्चियन है।
रिलीजन हाँ।
उसके अलावा बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कोई रिलीजन ही नहीं मानते। जैसे नई जनरेशन मुझे लगता है ऐसी है जो कि कोई धर्म नहीं मानती है।
वाह यार, ये भी ठीक है।
बट एक चीज़ ये भी है, वो किसी चीज़ का जैसे वो नहीं मानते, लेकिन वो अ, अनादर बोलते हैं ना, डिसरिस्पेक्ट नहीं करते। नहीं मान रहे नहीं मान रहे बट डिस हाँ।
अपनी सोच को लेके रिजिड नहीं है। और वहाँ की पॉलिटिक्स कैसी है? जैसे यहाँ तो इंडियंस तो बहुत सेंटिमेंटली अटैच हो जाते हैं पॉलिटिकल पार्टी से, लड़ लेते हैं आपस में कि तू इस पार्टी का मैं इस पार्टी का।
मुझे ऐसा लगता है वो यहाँ वहाँ पे जो पॉलिटिकल पार्टीज़ का सीन है उसमें ज़्यादा वो इन्वॉल्व है। मुझे लगता है जैसे हमारे यंगस्टर्स भी बहुत इन्वॉल्व है ना, हमारे यहाँ पे तो इंडिया में कितना ज़्यादा ना मोदी जी ऐसे जो सपोर्ट कर रहे हैं, वहाँ पे यंगस्टर ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं है।
अच्छा,
वहाँ पे एक एज फोर्टी प्लस लोग पॉलिटिक्स में ज़्यादा है, यंगस्टर ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं लगते।
अच्छा। नॉर्थ korea के बारे में भी हम बहुत ज़्यादा सुनते हैं। तो वहाँ वहाँ के लोगों की क्या थिंकिंग है उनके लिए?
कि लोग बहुत ज़्यादा लाइन क्रॉस कर।
अगर आप नॉर्थ korea और south korea देखोगे ना, तो north Korea under developed country लगेगा आपको देखने में ऐसे। वहाँ पे लोगों को अलाउड नहीं है साउथ कोरियन मूवी देखना।
ओ।
वहाँ पे उनके पास जो टीवी है वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वो उनका जो प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट है वो आता है, किम जोंग आता है सारा दिन वहाँ पे वही आता है।
किम जोंग।
अगर आप देखते हो कोई भी ऐसे मूवी या कोई वहाँ की south korea की मूवी या ड्रामा देखते हो तो उसके लिए आपको जेल हो सकती है उधर। हाँ।
हाँ, वहाँ तो भाई बहुत ही बेकार कंट्री है वो।
और कोई अजीब बात वहाँ की पता चली आपको उन सा, south korea के लोगों से कि वहाँ पे तो ऐसा होता है?
south korea के लोग कभी भी नॉर्थ korea के बारे में ओपनली बात नहीं करते।
क्यों ऐसा?
मैं अपनी क्लास अटेंड कर रही थी तो मैंने अपने इस ये जो मेरी स्कॉलरशिप है इसमें शुरू के एक साल हमें कोरियन लैंग्वेज सिखाते हैं।
उन्हीं की तरफ से कोर्स होता है, ठीक है। <coughs> तो वहाँ पे ऐसा हुआ कि हमारी मैम, हम कुछ नॉर्थ कोरिया के बारे में पूछ रहे थे। अब जब आप नई कंट्री में आते हो तो आपको होता है ना कि वहाँ के साथ क्या चल रहा है। तो मेरी मैम ने बोला कि हम लोग घर पे भी उनके बारे में बात नहीं करते, मतलब ओपनली कोई भी नॉर्थ कोरिया के बारे में south korea में बात नहीं करता है।
अच्छा।
अच्छा।
तो वो इतना डर रहे हैं, डर कह लो इसको या ये कह लो कि वो कुछ बोलेंगे तो कोई सुन लेगा और
ऐसे बोल लो मेरे को, मैं, मैम ऐसे बोल रही थी जैसे स्लीपिंग सेल्स होते हैं ना, कि हमने कल को कुछ गलत,
जैसे कहते हैं कि तुम्हारा फ़ोन भी कहीं ना कहीं सुन रहा है, रिकॉर्ड हो रहा है, टैप्ड है।
बट मेरी मैम ने भी उसके बारे में खुल के बात नहीं की। मेरी मैम ने बस हमें इतना बताया कि जो नॉर्थ south korea में भी जो कोरियंस हैं वो नॉर्थ कोरिया के बारे में ऐसे बात नहीं करते हैं ओपनली कहीं पे भी।
अच्छा।
खौफ तो है देखो उसका।
पर किसी कोरियन फ्रेंड ने कुछ बताया हो अजीब सा, क्योंकि दोस्त कभी कभार बता देते हैं।
नहीं वहाँ से
तुम तो कर सकते हो, तुम तो इंडियन हो, तुम तो बोल दो।
<coughs> नहीं, वहाँ से एक लड़की आप वहाँ से क्या बहुत सारे नॉर्थ कोरियंस ना भागने की कोशिश करते हैं नॉर्थ कोरिया से, पानी के वहाँ पे जो समुद्र है उसके थ्रू वो आना चाहते हैं कि हम ये क्रॉस कर दें और हम यहाँ से निकल जाएं, बस चाइना बॉर्डर पहुँचेंगे, चाइना बॉर्डर से कैसे भी करके आना चाहते हैं।
अच्छा।
तो उस लड़की ने आके बताया था कि वहाँ के हाल बहुत बुरे हैं,
हाँ, ऐसा ही यूट्यूब पे भी एक इंटरव्यू भी है, जो लड़की भाग के आई है ना वहाँ पे, अगर या तो बॉर्डर पे आपको देख लिया तब तो सीधा गोली है, अगर आप पार कर गए तो फिर आप बच मतलब बच गए, बच भी क्या गए, दूसरे देश पहुँचते हो, वहाँ कोई आपको जानता नहीं।
वहाँ का कोई गोली मार दे, बहुत मुश्किल है।
और वहाँ भी जैसे इंडिया से बॉर्डर पार कराते हैं ना बांग्लादेश वाले, वैसे वो लोग भी हैं दल्ले जो होते हैं जो पार कराते हैं।
मतलब वहाँ का भी एक अलग डोंकी रूट है एक तरीके का।
<laughs> हाँ वहाँ का भी है।
अरे वहाँ पे साउथ के
किम जोंग का अलग ही खौफ है, मानना पड़ेगा।
अरे वहाँ के वो कोई स्पीच दे रहा था, उसमें किसी ऑफिसर ने यौन कर दिया, बस यौन किया, उसने उड़ा दिया उसको।
हम्म।
उसको तो उड़ाएगा ही उड़ाएगा, उनकी पुश्तों को भी वो वो कर देता है, सज़ा उनके लिए भी हो जाती है। मतलब ही
ये तो माया माया हो रहा है, शूट आउट एट लोखंड वाला।
अबे उससे भी बड़ा, अबे वही मान ले, हिटलर ही मान ले, पूरी कंट्री रन कर रहा है भाई वो।
हिटलर, हिटलर का भी बाप है।
अभी सुनने में आया था कि उसके अंडर ऐसे डॉक्टर्स है कुछ जो प्रैक्टिस कर रहे हैं कि उसको इमॉर्टल कैसे किया जाए।
ओ हो हो।
मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था, वो ट्राई कर रहा है कि वो कभी मरे ना।
हाँ, क्योंकि उसके बारे में वो भाई नवांकुर भाई भी तो बता रहे थे कि अब जो उसके फादर हैं और जो उसके बड़े भाई हैं वो उनको प्रिजर्व करके रख रहा है ताकि वो कभी ऐसा अगर फॉर्मूला निकल जाए कि वो वापस से जिंदा हो जाए।
देखो ऐसे आर्टिकल्स ना आते रहते हैं, ये झूठ भी हो सकता है सच भी हो सकता है, लेकिन जो अभी आर्टिकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा था वो ये था कि वो डॉक्टर्स उसके अंडर काम कर रहे हैं बहुत सारे, जिसमें वो इमॉर्टल होना चाहता है।
कोई शक नहीं है ऐसा कर रहा हो वो।
भाई ऐसा हो गया तो तहस नहस कर देगा वो।
कर सकता।
चलो भाई मज़ा आ गया, हमें इस पॉडकास्ट में बहुत सारी बातें रिवील हो गई और मतलब सच आपके सामने आया उनके थ्रू जो वहाँ रह रहे हैं आज भी। और मानसी को आप फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम पे, उनका इंस्टाग्राम जो है वो स्क्रीन पे भी फ्लैश हो रहा था, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, आप जाइए इनकी ज़िंदगी से जुड़िए। अगर आपको
कोई korea का सपना बना रहा है, पढ़ना है वढ़ना है तो गाइडेंस ले सकता है।
हाँ, किसी को स्कॉलरशिप से रिलेटेड कुछ भी पूछना है तो आप हेल्प ले सकते हैं। बाकी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको हमारी मर्चेंडाइज पसंद आ रही है तो realhitstore.com
<laughs>
से आप शॉपिंग कर सकते हैं थोड़ी सी।
वो नहीं करना, लेनी है।
लो भाई जाके लो, पहले मैं लेती हूँ फिर तुम लो।
पहले आप लेना।
<laughs>
डन। तो मिलेंगे दोस्तों नए पॉडकास्ट से, till then bye bye,
bye
Bye
take
bye, मिलते हैं जी,
bye.
care.
Bye bye.
इस चैनल को सब्सक्राइब मारो।